एक बार फिर से बदमाशों ने इंसानियत को शर्मसार कर दिया। घटना बिहार के नालंदा में हिलसा की है, जहां रिश्तेदार के साथ जा रही एक दलित लड़की के साथ कुछ बदमाशों ने छेड़खानी की। यहां तक कि छेड़छाड़ का विरोध करने वाले उसके रिश्तेदार के साथ भी बदसलूकी की। बदमाश यही नहीं रुके, उन्होंने लड़की के साथ की छेड़छाड़ी का वीडियो बनाकर उसे वायरल भी कर दिया। वायरल वीडियो पुलिस के हाथ लगते ही पुलिस ने फुर्ती के साथ इस मामले पर एक्शन लिया और मुख्य आरोपी के साथ पांच और बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया है। पीड़ित दलित लड़की के बयान पर हिलसा थाने में पांच नामजद व दो अज्ञात लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया है। अन्य अपराधियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस छापेमारी कर रही है। डीएसपी मोहम्मद मुफीक अहमद ने बताया कि हिलसा थाना क्षेत्र के एक गांव से यारपुर गांव जाने वाले रास्ते में कुछ दिन पहले अपने रिश्तेदार के साथ जा रही एक लड़की के साथ बदमाशों ने सुनसान जगह देखकर छेड़छाड़ी व रेप करने का प्रयास किया और उसकी वीडियो बनाकर वायरल भी कर दी। हालांकि यह मामला चार दिन पहले का है, परंतु मामले को गंभीरता से लेते हुए वायरल वीडियो के आधार पर बीते रात हिलसा थाना क्षेत्र के गुलनी गांव से अंकित कुमार, अनंत कुमार, धर्मेंद्र कुमार, कुंदन कुमार के साथ पांच बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया गया। पीड़ित लड़की ने सभी बदमाशों की पहचान कर ली है। इस छापेमारी अभियान में थाना अध्यक्ष प्रेमराज चौहान, बच्चन मंडल, अशोक सिंह, ज्ञानेंद्र चौधरी, शतरंज प्रसाद आदि पुलिस पदाधिकारी एवं दर्जनों एसटीएफ के जवान मौजूद थे। इस घटना से पता चलता है कि जुर्म करने वालों के हौसले कितने बुलंद हैं। खुलेआम महिलाओं और लड़कियों के साथ छेड़खानी की कोशिश करते हैं।
नेशनल दस्तक को देखने वालों से अपील है कि वह नेशनल दस्तक के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें। नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।